हेलो गुड इवनिंग, नमस्कार, welcome to Exampur. मैं अमित पांडे पुनः एक बार आप सबके साथ जुड़ा हूं और आज की जो बात होगी वो टिप्स के ऊपर होगी। क्योंकि हमने देखा आपकी परीक्षाओं में अलग-अलग तरीके से चीज़ें पूछी जाती हैं और उसमें आप कंफ्यूज भी हो जाते हो कि इस तरीके से कैसे होगा, क्या इस तरीके से लगेगा, कहाँ पे क्या चीज़ें होंगी। तो उसी सबको आसान बनाने के लिए आप जनरली एक सूत्र का मदद ले सकते हैं या टिप्स का मदद ले सकते हैं, जिसके माध्यम से चूँकि gk बड़ा कॉन्सेप्ट होता है तो इसको आसानी से याद किया जाए। तो आज की जो विशेष बात होगी वो होगी आपके उत्तर प्रदेश के पडोसी राज्य। तो आपके वो पता भी होगा कि उत्तर प्रदेश के पडोसी राज्य कौन-कौन से हैं। बिल्कुल यहाँ देख सकते हैं हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, राजस्थान और यहाँ पे मध्य प्रदेश, पुनः छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार। तो लगभग जो आपके बड़े प्रदेश हैं वो तो सबको पता चल जाता है, बड़े प्रदेश बिल्कुल पता चल जाते हैं। लेकिन बच्चे दो जगह कंफ्यूज करते हैं, एक आपके हिमाचल प्रदेश, चूंकि इसकी सीमा सहारनपुर से थोड़ी सी लगती है, और यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है झारखंड को लेकर के, क्योंकि झारखंड ऐसा महसूस होता है कि आपका बिहार और छत्तीसगढ़ के बाद ही है, तो इस कारण से यहाँ पे भी कंफ्यूजन होती है। तो इसी को कैसे याद, याद रखा जाए, चूंकि नौ राज्य हैं तो नौ राज्यों को याद रखने के लिए एक विशेष सूत्र या ट्रिक का मदद ले सकते हैं। आपके सामने है ट्रिक जो है आपके सामने जी, छह दिल, छह दिल दो खंड, अर्थात कोई व्यक्ति है जिसके पास छह दिल है, उसके छयों दिल क्या हो गए, दो खंड हो गए। तो छह दिल दो खंड हिमराज के मध्य बिहारी है। ध्यान दीजिएगा, छह दिल दो खंड हिमराज के मध्य बिहारी है। शब्दों को अगर जो लिंक करेंगे तो देख सकते हैं छह से आपका छत्तीसगढ़, छह से आपका छत्तीसगढ़, दिल से आपका दिल्ली जो कि आपका केंद्र शासित प्रदेश है। इसके साथ ही दो खंड अर्थात दो बार खंड आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं खंड खंड कहाँ कहाँ, झारखंड, उत्तराखंड इसमें आ गया। इसके साथ ही हिम राज, हिम की बात करते हैं तो हिम हिमाचल, राज से राजस्थान, ये आपके हो गए। उसके बाद मध्य, मध्य की बात करते हैं तो मध्य से आपका मध्य प्रदेश। और बिहारी की अगर जो बात करें, बिहारी की अगर जो बात करें तो बिहारी से आप लिंक कर सकते हैं, बी से आपका बिहार, हारी से आपका हरियाणा। तो इसके माध्यम से आप आसानी से, जी बिल्कुल आसानी से, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बिल्कुल आसानी से आप उत्तर प्रदेश के पडोसी राज्य, चूंकि नौ संख्या में है और याद करने में भी दिक्कत होती है, तो उसी को आसान बनाते हुए हमने इस ट्रिक का इस्तेमाल किया और बड़ी आसानी से gk को एक तरीके से कंपाइल कर लिया। आप देख सकते हैं बड़ी आसानी से आपके छः पडोसी राज्य, सॉरी नौ पडोसी राज्य, जिसमें आपके आठ आपके अस्थाई और एक आपका केंद्र शासित, ये आपके इससे कंप्लीट हो गए। छः दिल दो खंड हिमराज के मध्य बिहारी है। तो आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़, दिल्ली, झारखंड, उत्तराखंड, हिमाचल, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार और हरियाणा, ये सारे इससे कवर हो जाते हैं, ये सारे इससे कवर हो जाते हैं। और आप मैप पे भी देख सकते हैं सारे पडोसी राज्य इसके कवर हो गए। आपका उत्तराखंड, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे हरियाणा, यहाँ पे दिल्ली, यहाँ पे राजस्थान और यहाँ पे मध्य प्रदेश, पुनः यहाँ पे छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार। ये आपके केंद्र, आप क्या कह सकते हैं आपके पड़ोसी राज्य और साथ ही साथ आपका पड़ोसी देश, चूंकि एक ही है तो इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होता, नेपाल। तो आप यूपी gk को यूं चुटकियों में आसानी से हल कर सकते हैं। जी, gk इसी तरीके से याद होता है। कोई अगर जो कंफ्यूजन होती है तो बिल्कुल इसी आसानी से आप उसे क्लियर कर सकते हैं, इसी आसानी के साथ आप उसे क्लियर कर सकते हैं। बिल्कुल आपके सामने सारी चीज़ें रखी हुई हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, बिल्कुल। कोई।